नाइट ऑफ वैंस गाइस, आपके पर्सन का आपको लेकर पैशन बढ़ गया है, बहुत आपको पाने की इनके अंदर क्रेविंग बढ़ता जा रहा है, काफ़ी पैशनेट हो गए हैं आपको लेकर गाइस। देखिए bottom of the deck lover का कार्ड आया है गाइस। आपके पर्सन ना फिजिकल अट्रैक्शन ही नहीं, ठीक है, आपके प्रति खाली फील करते हैं। ऑल्सो इन कार्ड्स के थ्रू मुझे ऐसा लगता है ना, आपके प्रति ना बहुत लव वाला अट्रैक्शन बढ़ रहा है इनके अंदर, आपके साथ होने का एक जुनून सा इनके अंदर हो रहा है, ठीक है। ये पर्सन आपकी तरफ रिटर्न आना चाहते हैं, ऐसी एनर्जी दिख रही है। ये पर्सन आपके साथ समय बिताना चाहते हैं, ठीक है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी फ़िलहाल अभी तक आई है। यहाँ पर फोर ऑफ कप्स आया है गाइस। दैट मीन्स आपके पर्सन आपके साथ इस रिलेशनशिप में काफ़ी मतलब पास्ट में ऑन एंड ऑफ वाली सिचुएशन में आपको रखा था इन्होंने, ठीक है। इस पर्सन ने आपको कमिटमेंट नहीं दिया था और जब आप इनसे कमिटमेंट मांगते थे ना तो ये पर्सन है ना कमिटमेंट के नाम से भागते रहते थे, ठीक है। गाइस आपके पर्सन के अंदर आपके लिए ना लव, इमोशंस मुझे तो मतलब दिख तो रहा है, ठीक है, बट जो आ, कमी है ना, जो नेगेटिविटी है ना, जो कमी है ना इस रिलेशनशिप में, वो है कमिटमेंट, ठीक है। मतलब ये पर्सन कमिटमेंट मतलब आपको नहीं दे पा रहे थे पास्ट में, ठीक है। जब भी आपने इस इंसान से कमिटमेंट मांगा ना, तभी इंसान है ना गायब हो गए, ठीक है। इग्नोरेंस किया आपको, इग्नोर इग्नोर किया आपको, ठीक है, इग्नोर्स की एनर्जी आ रही है। ये पर्सन आपको ना लगभग पूरी तरह से अवॉइड किया इन्होंने एंड आपको नो कांटेक्ट की सिचुएशन में आपको डाल दिया, ठीक है। ये पर्सन आपकी फ़ोन भी रिसीव नहीं करते थे, ऑल्सो आप मतलब आपके टेक्स्ट मैसेजेस को पढ़कर रिप्लाई नहीं करते थे, ओके। आपको ना क्लैरिटी बिल्कुल नहीं दिया इस पर्सन ने। इस पर्सन ने हमेशा ना आपको बोला होगा कि ना कुछ टाइम वेट कर लो ताकि ये अपना फाइनेंशियल सिचुएशन को स्टेबल कर ले, ठीक है, या ये अपने फैमिली के साथ फ्रीली इस रिश्ते के बारे में बात करे, ठीक है। तो ऐसा मतलब ऐसा बोला था आपके पर्सन ने, ठीक है। जहाँ तक मुझे अभी फ़िलहाल अभी तक की एनर्जी में ऐसा लग रहा है।
ऑल्सो गाइस यहाँ पर ना family problems okay family problems ही मुझे दिख रही है। फैमिली इश्यूज़ के कारण ये पर्सन ना रिश्ते को आगे नहीं बढ़ा पा रहे थे। एंड गाइस कुछ कुछ के पर्सन अपने फाइनेंशियल मतलब फाइनेंशियल के कारण ये रिलेशनशिप को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं। या तो कोई थर्ड पार्टी भी हो सकता है जिसकी वजह से, ठीक है, ये पर्सन ना दो ऑप्शन के बीच मतलब जगल कर रहे थे, ओके। या कुछ लोगों के लिए उनका वर्क भी हो सकता है, ये पर्सन ना मतलब स्टेबल नहीं थे उस समय, okay. Two of cups, page of cups, eight of pentacles, eight of swords, six of pentacles, nine of cups, the hangman, ten of pentacles, five of swords, the fool. Guys इस पर्सन ने आपको छोड़ दिया एंड आपको चीट किया, ऐसी वाली एनर्जी गाइस मुझे मिल रही है, ठीक है। करंट फीलिंग्स में आपके पर्सन आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ ना जस्टिस करना चाहते हैं। अगर पहले आपके पर्सन के लाइफ में बहुत सारे चॉइसेस थे ना, तो वे कंफ्यूज थे थर्ड पार्टी एंड आप में पहले डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, तो अब प्रेजेंट की एनर्जी में ना ये पर्सन बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। ये अपना आपके साथ ही जुड़ना चाहते हैं। जितने भी थर्ड पार्टीज है ना उन सबको आप छोड़ना चाहते हैं। किन्हीं लोगों के पर्सन ना ऑलरेडी छोड़ चुके हैं, ठीक है। धीरे धीरे करके इनके माइंड में जो जगलिंग चल रही थी ना वह अब ख़त्म होता मुझे दिख रहा है, ओके। एंड न्यू बिगनिंग आपके साथ करना चाहते हैं, बट कुछ लोगों के पर्सन अपने करियर को बनाने के लिए, ठीक है, अपने लाइफ में फोकस है या ये काम करने में फोकस है, तो मे बी ये हो सकता है कि ये आपको या अपने करियर के बीच में जगलिंग कर रहे थे पास्ट में, ओके। बट कुछ भी हो पर ये पर्सन आपके पास रिटर्न ज़रूर आएंगे गाइस, ठीक है। ये पर्सन ना इस बार इक्वली गिव एंड टेक करना चाहते हैं इस रिश्ते में और बैलेंस लाना चाहते हैं, ओके। आपकी जो विश है ना उसे फुलफिल करना चाहते हैं, ठीक है। अंदर से इनकी जो विश है यही चाहते हैं। इस पर्सन मतलब इस पर्सन को यूनिवर्स ने ना कहीं ना कहीं इनकी अवेकनिंग कर रहे हैं। अब इन्हें अच्छे एंड बुरे चीज़ों का महत्व समझ में आ रहा है, ठीक है। इन्होंने ना आपके साथ जो भी अन्याय किया, अब वह आपको न्याय देना चाहते हैं। कहीं ना कहीं ये पर्सन अपना कर्मा भी भुगत रहे हैं। जिस तरह से आपके पर्सन ने आपको छोड़ थर्ड पार्टी का हाथ पकड़ा था ना, ठीक उसी तरह अब थर्ड पार्टी ने आपके पर्सन को छोड़कर छोड़ दिया है, ठीक है? और वो कहीं दूसरी ओर चली गई है या चले गया है। आप लोग रेजोनेट कर लीजिएगा। तो गाइस, कर्मा इज़ रियल. अब आपके पर्सन ना आपकी तरफ रिटर्न आने की सोच रहे हैं, काफ़ी अलोन फील कर रहे हैं, सैड की एनर्जी भी है और थर्ड पार्टी नहीं भी है तो अब वो फिर भी आपकी ओर बढ़ना चाहते हैं। इन्हें अब सेल्फ रियलाइजेशन हुआ है। गाइस, अब आप लोगों का डिवाइन टाइमिंग भी आ चुका है। आपके रिश्ते में विक्ट्री एंड सक्सेस ज़रूर आएगी। ओके गाइस, आपकी जो मैनिफेस्टेशन है ना वो बढ़ता जा रहा है। गाइस, अच्छी तरह से मैनिफेस्ट आप लोग कीजिए, ठीक है? मतलब आपकी मैनिफेस्टेशन रियल होती जा रही है, ठीक है? ये पर्सन ना डेफिनेटली आपको ही चूज़ करेंगे क्योंकि आपके पर्सन के पास ना क्लैरिटी आ चुकी है अभी।